नमस्कार, स्वागत है आपका UK24x7 news में। मैं भीमताल से वेद प्रकाश आर्य आज ग्राम सभा अघरिया में हूँ। चुनावी पर्व जो है यहाँ पर लोकसभा का जो चुनावी पर्व चल रहा था उसका आज अंतिम दिन है। यहाँ जो भी प्रत्याशी यहाँ पर हैं उनके भाग्य का फैसला आज यहाँ से शुरू हो रहा है। मैं कैमरामैन को बोलूँगा कि थोड़ा सा ये इस तरफ दिखाएं कि लोग यहाँ पर जो है बैठे हुए हैं और जो ड्यूटी पे है उनके लिए ना वो भी यहाँ पर खड़े हैं। और देखते हैं अब जो है किसके भाग्य का फैसला आज होता है। या भारतीय जनता पार्टी से अजय भट्ट जी हैं और कांग्रेस से प्रकाश जोशी जी। बाकी तो कंपटीशन औरों में तो मुझे लग नहीं रहा है कि होगा करके। और बाकी जो वोटिंग है अब भाग्य का जो किसके सर पे जीत का सेहरा बधेगा वो तो अब समय ही बताएगा। नमस्कार मैम, आपका शुभ नाम?
श्रीमती ललिता देवी।
आज आप पहली महिला हैं जिन्होंने यहाँ पर वोटिंग करी है, तो आपको कैसा लग रहा है?
हमें बहुत अच्छा लग रहा है सर।
ये आपने आज वोट किया है तो क्या कोई निशान है आपकी उंगली पे, दिखाइए ज़रा।
जी सर।
अच्छा, ये निशान है।
हाँ।
हाँ, मैं मैं भी दे के आया हूँ, मेरे भी है। और कैसा लग रहा है आपको आज? ये कितने साल से आप वोट देते आए हैं?
जी सर, पंद्रह साल से।
पंद्रह साल से आप जो है पंद्रह साल से मतलब लगातार वोटिंग करते आए हैं। और जो आज भी इन्होंने इतनी एक्टिव हैं कि सबसे पहले पर केंद्र में आकर के वोट दिया है। भाई साहब नमस्कार, आपका शुभ नाम?
मेरा शिवशंकर।
शिवशंकर जी, आज आप पहले वोटर हैं जिन्होंने अंदर जाकर के वोट डाला है, तो कैसा लग रहा है आपको?
मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है।
हाँ।
आज पहला मतदान किया है, मुझे इससे ज़्यादा खुशी क्या है।
अच्छा, पहला मतदान आपने ही किया और बड़ी खुशी हो रही है।
पहला क्या मैंने खुशी हो रही है।
अच्छा, और और आपके हिसाब से इस साल इस बार जो है लोकसभा के ये पर्व चल रहा है, आज अंतिम दिन है और जीत का सेहरा किसके सर में बधेगा, कैसा अनुमान है?
अब ये तो नहीं कह पाऊँगा, लेकिन ये कहूँगा सशक्त सर, सरकार बनेगी।
ओके, thank you. तुम क्या दिगाड़ा से हैं?
यो भाइ साहब गरायो।
अच्छा, भाई साहब दिगाड़ा है और वोट दिहालो तो वोट कसके दे?
हो जी हाँ। भाइ साहब जी।
अच्छा, उनको लिखा था।
हो।
अच्छा, ठीक है, <clears throat> ठीक से, धन्यवाद। ये आप जो है देख नहीं सकते हैं और फिर भी देखिए यहाँ पर वोट अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए यहाँ पर आए हैं अपने भाई के साथ में। बिल्कुल ही देख आप मतलब बिल्कुल नहीं देख सकते, बिल, बिल्कुल नहीं देख सकते हैं।
ना ना।
और जो है अपने भाई के साथ में यहाँ पर अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए आए हैं। देखो कितनी बड़ी बात है और एक जागरूक इंसान ही ऐसा कर सकता है जिसको ये पता है कि मेरे वोट की कीमत क्या है। नमस्कार भाई साहब, आपका शुभ नाम?
नमस्कार सर, मेरा नाम कीर्ति वल्लभ है।
आप हैं कीर्ति वल्लभ जी। आ, आ, सर, अभी आप यहाँ जितने भी वोटर आए हैं उनमें से आप सभी में सीनियर सिटीज़न हैं। आपकी एज कितनी है?
मेरी एज इकहत्तर साल करीब है।
इकहत्तर साल है लगभग।
जी हाँ।
लगभग आप ये मान के चलिए कि करीब पचपन पचपन साल से लगभग आप वोटिंग कर रहे हैं?
जी हाँ करीबन।
करीबन।
हाँ सन उन्नीस सौ बहत्तर से।
उन्नीस सौ बहत्तर से।
जी हाँ।
बहत्तर से आप वोटिंग कर रहे हैं और देखिए सीनियर सिटीज सीनियर सिटीजन हैं और यहाँ पर आए हैं और अभी सुबह सुबह का टाइम है और जो है वोट करके आ भी गए हैं।
जी।
बहत्तर साल की एज में इतना एक्टिव होना काफ़ी मायने रखता है। और आपको कैसा लगा आज लगातार आप वोट करते आए हैं और आपको कैसा लगा कि देखो फिर भी आज आप सबसे सीनियर सिटीजन में सबसे पहले आप ही व्यक्ति हैं?
मैं तो कब से इंतज़ार कर रहा था कि कब उन्नीस तारीख आए और कब मैं मतदान करने जाऊँ और लोगों से भेंट घाट भी हो जाए।
अच्छा।
एक पंथ दो काज। तो एक आने का मौका भी मिला, सैर करने का भी समझो, व्यायाम भी समझो, ये भावना मेरे अंदर रही।
देखिए आपको आप का आप बता रहे हैं कि मतलब ये उस दिन का बेसब्री से इंतज़ार रहे थे, कह रहे हैं कि कब उन्नीस तारीख आए और कब वोट देने जाएं। कितनी बड़ी बात है और इस एज में भी आप काफ़ी एक्टिव हैं और इसी तरह मैं प्रार्थना करूंगा भगवान से कि आप लंबे समय तक जो है वोट करते जाएं। और अब ये तो मैं नहीं पूछूंगा आपसे कि मतलब जीत का सेहरा किसके सर में बधेगा, तो इस पर आपकी क्या पर वो होगी, टिप्पणी होगी?
ऐसा है, देश की दिशा जो है मुझे ये लग रहा है कि सही दिशा में जा रहा है, क्योंकि मैं उस टाइम में पैदा हुआ जब देश में अभाव था सब वस्तुओं का। आज तो काफ़ी कुछ देश में जो है वो उपलब्ध हो चुका है, तो देश की दिशा मुझे सही लग रही है, सही दिशा में जा रहा है।
थैंक यू, मैं समझ गया आपका मतलब। इस समय मैं जो है चुनावी हम विजिट पे हैं और इस समय मैं अटल उत्कृष्ट पंडित पूर्णानंद तिवारी राजकीय इंटर कॉलेज धानाचूली में उपस्थित हूँ। यहाँ पर आप हैं हिम्मत सिंह जी, आप काफ़ी सीनियर सिटीजन हैं, आपकी एज कितनी है?
मेरी मेरी एज है एटी एट।
एटी एट ईयर लगभग, क्योंकि अगर पहले हम 18 साल भी माने तो ये 1900 जो संशोधन हुआ था, इकसठवां संशोधन, उसमें से वोट देने का जो अधिकार था वो 21 साल से 18 साल कर दिया गया था। <laughs> लगभग लगभग 70 साल से आप वोट दे रहे हैं।
जी हाँ, बराबर दे रहा हूँ सर।
अच्छा, और कैसा लगता है जब आप इतनी एज में भी चल करके यहाँ पर आए हैं और वोट दे रहे हैं?
जी। बहुत बढ़िया लग रहा है सर, बहुत सुंदर, जितना चल सका उतना बहुत अति उत्तम रहेगा।
हाँ, और अब ये तो मैं आज आपसे नहीं पूछूंगा कि आपने किसको वोट दिया, फिर भी मतलब जो आपकी टिप्पणी कैसी होगी, किस तरह की सरकार जो है वो केंद्र में बननी चाहिए?
वो तो चलाई मानी है, चलती रहेगी।
अच्छा, चलायमान है, चलती रहेगी, आपने <laughs> इस पर से बता दिया, थैंक यू. और दूसरे और हैं मेरे साथ में, एक बुजुर्ग और हैं, उनसे भी बात करते हैं। नमस्कार सर, आपका शुभ नाम?
जगत सिंह।
जगत सिंह जी, और आपको कैसा लग रहा है आज आप इतने कितने साल से कितने साल से वोट दे रहे हैं?
अरे अब ऐसे अठारह उन्नीस साल से दे रहा हूँ।
अच्छा मतलब जब आप 18-19 साल के थे तब से आप वोट दे रहे हैं। तो और आपके हिसाब से जो है मतलब भारत में किस तरह की सरकार बननी चाहिए?
जिसकी आज तक है उसकी सरकार बननी चाहिए।
अच्छा जिसकी आज तक है उसी की सरकार बननी चाहिए। Thank you. <laughs> नमस्कार जी आपका शुभ नाम?
नमस्कार सर मेरा नाम राम सिंह।
राम सिंह जी अभी आप वोट दे के आ गए हैं?
जी हाँ वोट दे के आ गया।
थोड़ा निशान दिखाएँगे कैसा है?
जी हाँ ये है।
ये ऐसे ऐसे दिखाइए। नहीं नहीं हाँ ठीक है ये निशान है आप वोट दे के आए हैं और कैसा लग रहा है आपको कितनी खुशी हो रही है? लोकसभा का सोलहवां महापर्व है जब हम वोट देने के लिए निकले हैं।
हाँ बहुत बढ़िया लग रहा है बहुत अच्छी वो खुशी लग रही है हमें।
बहुत खुशी हो रही है।
खुशी हो रही।
बहुत बहुत धन्यवाद। आपको आप तीनों सीनियर सिटीजन हैं जिनको कि जो है बहुत खुशी हो रही है वोट देख मैं इस समय राजकीय प्राथमिक विद्यालय धारी में उपस्थित हूँ। ये भाग संख्या सात है और चुनावी पर्व का आज लास्ट दिन है और एक बिटिया मेरे पास में खड़ी हैं तो जो पहली बार वोट दे रहे हैं। बेटा आपका शुभ नाम?
मीना बिष्ट।
आप हैं मीना बिस्सा आप पहली बार वोट दे रहे हो?
हाँ।
और कैसा लग रहा है आपको पहली बार अपने मतदान का मत का जो है प्रयोग करते हुए?
बहुत दिनों से इस दिन का इंतज़ार था। बहुत खुशी हो रही है आज वोट देके, अपना मतदान देके बहुत खुशी हो रही है।
आपको मतलब प्राउड नहीं फील हो, हो रहा होगा होता है कि जो हम अब वोट देने के अधिकारी हो गए हैं?
वही। हाँ, इसी दिन का तो इंतज़ार था, वही तो पहले बताया।
अच्छा आपका इसी दिन का इंतज़ार था कि जो है कब हम 18 साल के हों कब हाथ में जो है वोटर आईडी आए और हम अपने मत का प्रयोग करें। Thank you.
Thank you.
और एक भैया और है यहाँ पर भैया आपका शुभ नाम?
राहुल बिष्ट।
आप हैं राहुल जी आप भी पहली बार वोट कर रहे हैं?
हाँ आज पहली बार वोट दे रहे हैं।
अच्छा और कैसा लग रहा है आपको?
बड़ी खुशी हो रही है एक लोकतंत्र के त्यौहार में हम भी एक शामिल हो चुके हैं। बहुत दिन का इंतज़ार था इसका कि अठारह साल के बाद हम भी पहला वोट देंगे करके।
हाँ।
बहुत खुशी होती है तो खुशी है भाई।
बहुत खुशी है।
हाँ बहुत खुशी है।
तो आपको क्या लगता है कि मतलब केंद्र में आप किसकी किन की सरकार देखना चाहते हैं?
केंद्र में सरकार ऐसी होनी चाहिए जो युवाओं के बारे में सोचे। मैं अब किसी पे तो कहूँगा नहीं कि ये आए ये है नहीं तो युवाओं के बारे में जो आए तो वो बेस्ट रहेगा मेरे हिसाब से।
आपका कहना है कि जो केंद्र में जो सरकार आए वो युवाओं के बारे में सोचे और उनका शायद आपका यही कहने का मतलब होगा कि जो है रोज़गार के प्रति ज़्यादा ध्यान दे।
हाँ रो, रोज़गार के प्रति ज़्यादा ज़्यादा ध्यान दें क्योंकि।
रो हाँ रोज़गार के प्रति ज़्यादा ध्यान दे बहुत अच्छी बात है और उनने अपनी बात बेबाकी से रखी है कि भाई अब वो भी अठारह साल के हो गए हैं तो गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं और ये उनकी एक तमन्ना है और वो ये चाहते हैं कि केंद्र में ऐसी सरकार आए जो युवाओं का ध्यान दे उनकी रोज़गार के ऊपर ध्यान दे।
मेरा नाम देवेंद्र डंगवाल है।
आप हैं देवेंद्र डंगवाल जी। आ, मैं इस समय जो है जो मतों के रुझान हैं आज जो है <clears throat> लोकसभा का जो पर्व चल रहा है हमारा, उसका आज अंतिम दिन है। आज यहाँ पर वोटिंग हो रही है। इस समय मैं सूपी सूपी सुनकिया सुनकिया में उपस्थित हूँ और हम आपसे बात करते हैं।
सुन क्या?
तो आप भाई साहब मुझे ये बताइए कि केंद्र में आप कैसी सरकार चाहते हैं?
हम केंद्र में जो है सरकार ऐसी चाहते हैं जो हमारे युवा वर्ग को रोज़गार दे। तमाम जो हमारी नौकरियों की जो भर्तियाँ अभी बंद पड़ी है सरकार में, तीस लाख से ऊपर केंद्र सरकार की जो भर्तियाँ रुकी पड़ी हैं, उनको सरकार उन, उन बच्चों को जो पढ़े लिखे बच्चे हैं उनको रोज़गार दे, ऐसी हम सरकार चाहते हैं। अग्निवीर योजना जैसे चली कि हमारा जो एक गांव से एक सिपाही भर्ती होके जाता था फौज में, तो एक कैप्टन या कर्नल या जो भी अपने पढ़ाई के हिसाब, रैंक के हिसाब से, पढ़ाई के हिसाब से वो आगे बढ़ता था और रिटायरमेंट होने के बाद उसको बड़ा सम्मान मिलता था।
रैंक के हिसाब पढ़ा गया।
आज अग्निवीर योजना का मैं बिल्कुल विरोधी हूँ, चाहे कोई भी गवर्नमेंट हो, चाहे मोदी सरकार हो या चाहे कोई भी सरकार हो, लेकिन इसका हम विरोध करते हैं। वो इसलिए कि हमें चार साल हमारे बेटे को वहाँ फौज में भर्ती करके उसको एक गार्ड बना के बाहर भेज दिया जा रहा है इस सरकार की नीतियों के द्वारा। इन नीतियों का हम आलो, हम इन नीतियों की आलोचना करते हैं। संविदा में ही अगर हमारे बच्चों को रखना है तो बारह हज़ार की जगह उनको बाईस हज़ार रुपये सैलरी दे, ऐसी सरकार हम केंद्र में चाहते हैं।
ठीक है, थैंक यू वेरी मच. और आपने अपनी बात रखी कि और एक और हैं भाई साहब। भाई साहब नमस्कार, स्वागत है आपका UK24x7 News में।
सर जी सर नमस्कार।
आपका शुभ नाम?
मेरा नाम दीवान सिंह डंगवाल।
दीवान सिंह डंगवाल जी। तो <clears throat> आज जो लोकसभा चुनाव का जो पर्व है वो अंतिम चरण में है, आज वोटिंग हो रही है। तो आप केंद्र में किस तरह की सरकार देखना चाहते हैं?
सर सरकार तो ऐसी हो, अब ये सरकार तो इसने ऐसा किया, हमारे बच्चे आर्मी में लग गए थे, सब कुछ फिट, फिट ही था, तो इन्होंने वो, वही कैंसिल कर दी, भर्ती कैंसिल कर दी, तो सर हमारा क्या होगा?
आ, आपका कहना है कि आपके बच्चे जो है वो आर्मी में लग गए थे और अभी वो वो वो, वो ज्वाइनिंग लेटर मिलना था और ऐसे आप ही शायद आप ही नहीं होंगे, कई लोग ऐसे हैं जो कि भर हज़ार हज़ारों युवा बेरोज़गार कर दिए।
जी। जी, बस ज्वाइनिंग लेटर मिलना था सर। जी। जी जी, वो भर्ती कैंसिल कर दिया, हज़ारों हज़ारों युवा बेरोज़गार कर दिए सर।
तो आप मतलब इसका मतलब आप ये जो हैं कि जो प्रेजेंट में जो सरकार है उसकी नीतियों से आप खुश नहीं हैं?
जी। जी नहीं, बिल्कुल नहीं।
ठीक है, थैंक यू वेरी मच. और आपका कहना है कि आप जो प्रेजेंट में जो सरकार केंद्र में है उनकी नीतियों से आप संतुष्ट नहीं हैं। तो अब समय बताएगा कौन मतलब आगे क्या होता है और किसकी सरकार बनती है, भारतीय जनता पार्टी की बनती है या गठबंधन की बनती है, ये तो समय बताएगा। जैसे ही वोटों की गिनती शुरू होगी, फाइनल रिजल्ट आएंगे, उसके बाद ही पता लगेगा। और हम उम्मीद करते हैं कि जो भी सरकार बने वो युवाओं का ख्याल रखे और जो भी हमारे किसान हैं उनका ख्याल रखे और जो स्वरोजगार के साधन हैं उनको जनरेट करने का प्रयास करे। विवेक डंगवाल जी, आपने वोट कर दिया है?
जी, मैं अभी वोट अभी लास्ट में करूँगा अपना वोट।
अच्छा, अभी किया नहीं है?
अभी किया नहीं है क्योंकि हमारे बूथ का जो वोट चल रहा, मैं सबसे पहले अपनी नरेंद्र मोदी जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उनने इस देवभूमि में प्रथम चरण में हमारे देवभूमि जिसको देवभूमि मानते हैं उसमें प्रथम चरण में यहाँ पे चुनाव कर रखा है और हम यहाँ पे से नब्बे पचानवे परसेंट हम अपना जो सुनकिया बूथ है वो हमारे भाजपा के उसमें हम जीत रहे हैं। हमारे बूथ अध्यक्ष यहाँ पे दीपक गुरंगा जी, हमारी सभी टीम है, यहाँ पे जिला कार्यकारिणी सदस्य हैं।
नहीं, आ, ऐसा है, मैं जो भी किसी पार्टी से है मैं उससे बात नहीं आ, करना चाहता और नहीं भी कर सकता, क्योंकि मुझे कुछ रुझान ऐसे चाहिए, ऐसा चाहिए कि अगर आप मतलब मैं बीजेपी वाले या कांग्रेस वाले से बात करूं वो सीधे कहेंगे भैया कांग्रेस अच्छा है।
काफ़ी जी जी।
ठीक है, मैं जनरली एक बात करने के लिए यहाँ पर आया हूँ, केंद्र में कैसी सरकार होनी चाहिए?
जी बिल्कुल, एक ऐसी सरकार होनी चाहिए जो निश्चित ही जो किसानों से लेके जो हमेशा हर किसी का जो सहयोग करती है और हमेशा जो एक युवा वर्ग से लेके हमारे बुजुर्गों से लेके जिसका जो ध्यान रखती है, ऐसी हमारी भाजपा की सरकार जो यहाँ पे होनी चाहिए। अच्छा, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं हमारे मोदी जी, तो उनकी सरकार हम यहाँ पे देखना चाहेंगे और हमारा यहाँ पे बूथ भी हमारा शत प्रतिशत हमारा बूथ जीत रहा है, तो हम आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहते हैं।
और अभी तक मैं जहाँ भी गया हूँ सभी जो यंग ब्लड है तो उनका ये कहना है कि जो रोज़गार के अवसर हैं इस बीच में कम हुए हैं और कुछ और भी कई समस्याएं हैं, तो इस पर आपका क्या कहना है?
जी नहीं, कहीं कहीं ऐसा कुछ नहीं है, रोजगार तो बिल्कुल है। मुख्यमंत्री जी ने हमारे माननीय पुष्कर सिंह धामी जी ने स्वरोजगार की इतनी योजनाएं इतनी योजनाएं धरातल में यहाँ पे कर रही है जिनको मैं अभी यहाँ पे गिना नहीं सकता हूँ।
नहीं, मैं रोज़गार की बात कर रहा हूँ, मैं स्वरोजगार की बात ही नहीं कर रहा हूँ, एम्प्लॉयमेंट की बात कर रहा
जी देखिए, जो सर आप जो रोजगार की बात कर रहे हैं तो उसी में हम आपको बताना चाहेंगे इसके माध्यम से, अभी रोजगार जो हमारा जो युवा वर्ग है तो कहीं भटक नहीं रहा है। हमारे युवा वर्ग को सब पता है कि कहाँ पे कैसे करना है, क्योंकि अभी देखिए हमारे यहाँ पे होम स्टे का कर रखा है, वहीं पे से उनका रोजगार कर रहे हैं।
हूँ। अरे नहीं नहीं नहीं, मैं मैं जो एम्प्लॉयमेंट की बात कर रहा हूँ, आप जो है स्वरोज़गार की बात कर रहे हैं।
जी
जैसे वैकेंसीज काफ़ी दिनों से नहीं निकली है, तो मैं वो कहना चाह रहा हूँ कि उस उसमें आपका क्या सोचना है?
जी, उसमें हमारा सोचना अभी कुछ ही टाइम पहले हमारी धामी जी ने, हमारी भाजपा की सरकार ने अभी वैकेंसी निकाली थी, हमारी पुलिसकर्मी की वैकेंसी निकाली थी और उसके बाद अभी ये फॉरेस्ट गार्ड, अभी हमारे ही गांव से यहाँ से कितने लोग अभी फॉरेस्ट गार्ड में ज्वाइनिंग हुई है, तो इसलिए कहाँ युवा वर्ग भटक रहा है। मैं तो ये कहना चाहूँगा हमारे कितने लोग अभी शिक्षा के विभाग में हमारे क्षेत्र से कई लोग अभी यहाँ पे स्कूलों में लेक्चरार के रूप में यहाँ पे वो कार्यरत हैं, अभी ज्वाइनिंग हुई है उनकी, तो कहाँ पे शिक्षा का क्षेत्र, कहाँ पे रोजगार का क्षेत्र हमारा कहाँ पे पीछे होता है। मैं आपको इस माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा अपने युवा वर्ग को, और मैं आपका भी धन्यवाद करना चाहूँगा। युवा कहीं पे बेरोजगार नहीं है।
नहीं नहीं, अभी तक जिनसे भी मैं मिला हूँ, नए जिन्होंने फर्स्ट बार वोटिंग करी है, उनका यही कहना था कि जो केंद्र में सरकार है वो ऐसी सरकार हो जो युवाओं का ध्यान रखे।
तो इस ढंग से उन मतलब सभी का यही मत था कि भाई युवा थोड़ा सा बेरोज़गारी का माहौल जैसा है, सभी के मन में ऐसा ही था। क्या आप भी ऐसा मानते हैं या नहीं?
जी बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है। ये मैं कोई जॉब में नहीं हूँ, मैं मैं एक सोशल वर्कर भी हूँ और मैं पार्ट टाइम अपना यहाँ पे होम स्टे का भी काम करता हूँ।
अच्छा, आप कोई जॉब में हैं? आप क्या कर रहे हैं?
जो जी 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 बिल्कुल।
अच्छा, आप पार्ट टाइम होम स्टे करते हैं। अच्छा, मतलब आपको रोज़गार की ज़रूरत नहीं, मतलब नौकरी नौकरी की ज़रूरत नहीं है।
जी रोज़गार की हम इसी से रोज़गार कर जी देखिए देखिए ऐसा है रोज़गार हम ना हम यहीं से इसी से रोज़गार करते हैं अपना।
अच्छा अच्छा।
अभी जो हमारा जो uttarakhand देवभूमि है और हमारा क्षेत्र जो यहाँ पे हमारा जो
नहीं नहीं, जैसे पहले uttarakhand से काफ़ी फौज में लोग जाते थे, तकरीबन हर परिवार से हर परिवार से एक आदमी फौज में होता था। अब अभी जो है अग्निवीर योजना से चार साल में फिर उसमें से फिफ्टी परसेंट या सेवेंटी फाइव परसेंट लड़के जो हैं वापस आ जाएंगे। हो सकता है उनको आने के बाद कोई अपनी लड़की भी ना दे, ऐसा भी हो सकता है, कहेंगे यार अब तो ये बेरोज़गार है, इसको क्यों दे। तो आप मतलब इस चीज़ को कैसे देखते हैं? क्या मतलब क्या परमानेंट जो है आदमी जो है परमानेंट रोज़गार पे नहीं होने, एक बार अगर गवर्नमेंट के अंदर घुस गया तो वो कम से कम साठ साल तक तो कम से कम इंश्योर करे कि भाई यार मेरा रोज़गार, मैं रोज़गार हूँ, वो लोन ले सकता है, अपने बैंकों से लोन ले सकता है, अपना कहीं पे ज़मीन के लिए लोन से मतलब अच्छी जगहों पे घर बना सकता है।
इसको हम
तो मतलब आपका क्या मानना
जी देखिए आपने अग्निवीर की बात कही तो अगर अगर ऐसा ही अगर होता कि अग्निवीर में अगर लोग पाँच साल के बाद उनको वापस अगर भेज दिया जाता तो लोग अग्निवीर में जाते ही नहीं है। बात अग्निवीर की है, हमारे गांव से ही अभी अग्निवीर में कुछ ही अभी हमारे यहाँ पे होंगे भी, उनके गार्जियन यहाँ पे हैं, उनके जो अभी अग्निवीर में जो यहाँ पे हैं पाँच साल का वो वहाँ पे अग्निवीर में जा रहे हैं, चा, चार साल के लिए वो अग्निवीर में जा रहे हैं और उसके बाद उसके बाद भी उनका ये नहीं है कि उसके बाद भी उनको वहाँ परमानेंट एक वहाँ पे उनको रहना है, एक वहाँ पे उनका एक वो उनको ज़रूर यहाँ पे एक अवसर जो ज़रूर दिया जा रहा है।
है? चार चार साल से, पाँच साल नहीं। नहीं, कोई कोई नहीं नहीं कोई कुछ परसेंटेज होंगे जो कि अंदर रहेंगे और कुछ परसेंटेज जो हैं उनको कुछ अमाउंट पैसा दे करके वापस जो है घर में भेज दिया जाएगा।
जी
तो वो मतलब उसको आप किस ढंग से देखते हैं कि मतलब परमानेंट रोज़गार होना चाहिए, अग्निवीर बढ़िया है या पक्की आर्मी में पर, परमानेंट भर्ती बढ़िया है?
जी अग्निवीर बहुत अच्छी योजना है और अग्निवीर के तहत जो हमारे युवा जो जो चार साल के लिए वहाँ जो जाते हैं वो चार साल के बाद वहाँ से जो भी आता है, जो भी उनकी जो वहाँ से वो वहाँ से इनकम करके लाते हैं, उसके बाद वो अपना एक छोटे स्तर से अपना आत्मनिर्भर के रूप में अपना बिजनेस स्टार्टअप कर सकते हैं। उससे रोज़गार के खुद ही रोज़गार ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी युवाओं को, खुद ही रोज़गार कर सकते हैं उससे।
नहीं, वहाँ से लगभग चौबीस पच्चीस लाख रुपए लाते भी हैं, तो यहाँ आदमी चौबीस पच्चीस लाख रुपए में ज़मीन बेच देता है और एक गाड़ी खरीद लेता है, सुबह से शाम तक दारू पी लेता है। क्या वो भी ऐसे ही करेंगे?
नहीं देखो, नशे के तो हम हमेशा खिलाफ रहते हैं और नशे में ऐसी ये कोई ये विषय है भी नहीं नशे का। और जहाँ तक कि हम अपने युवाओं से अपेक्षा करते हैं और युवा जो हमारे जो हमारे साथ हैं, तो युवा लोग कहीं भटक नहीं रहा है। युवा को कोई रोज़गार की अभी आवश्यकता नहीं है, जितनी भी युवा को रोज़गार की आवश्यकता है।
मैं आपकी इस बात से सहमत नहीं हूँ कि युवा को रोज़गार की आवश्यकता नहीं है, सबसे ज़्यादा आवश्यकता रोज़ युवा को ही होती है रोज़गार की। हाँ ठीक है,
युवा युवा अगर आत्मनिर्भर अगर हो जाएगा तो रोज़गार उसको अपना रोज़गार वो स्वयं ढूंढ लेगा। इसलिए हमारी योजनाएं, कई योजनाएं ऐसी हैं जहां से युवा वर्ग जो है, हमारा युवा वर्ग है, वो वहां से अपना एक रोज़गार के अवसर वहां पे खुद जुटा सकता है।
नहीं, कैसे?
देखिए, हमारी कई योजनाएं हैं, कई योजनाएं स्वरोजगार की योजनाएं हैं, रोजगार की यहाँ पे योजनाएं हैं, जो हमारी सरकारें हैं अभी सब्सिडी में यहाँ पे लोन देती हैं कि अपना।
नहीं, आप आप मुझे ये बताइए कि कौन सी योजनाएं ऐसी हैं रोज़गार की हैं, कौन सी योजनाएं स्वरोजगार की?
देखिए, पंडित दीनदयाल हमारी जो योजना है, हमारी पर्यटन से योजना है, उसमें हम अपना एक बिजनेस स्टार्टअप कर सकते हैं। हम यहाँ पे होम स्टे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उससे हम अपना युवाओं को, अपना आपस में युवाओं को सामंजस्य बना के युवाओं को रोजगार उससे भी मिल सकता है। और कई योजनाएं ऐसी हैं जो हम हमारा युवा वर्ग जो यहाँ पे कर सकता है।
नहीं, मैं वही मतलब गिनती पूछना चाह रहा था कौन कौन सी है।
देखिए, एक तो सबसे पहले हमारा ये।
मैं Ved Prakash Arya, UK twenty four and seven news के लिए अपने सहयोगी कैमरामैन विनोद जी के साथ भीमताल से।